Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada भर में कोरोना से हलाकतें पाँच हज़ार तीन सौ चार हो गईं। बहत्तर हज़ार दो सौ अठहत्तर अफराद मुतासर हुए हैं। कनाडा के ट्रांजिट हुक्काम की हुकूमत से इमदाद की अपील। ट्रूडो ने कोई वादा नहीं किया। हेल्थ कनाडा ने कोरोना वायरस एंटीबॉडीज का पता लगाने के लिए सीरोलॉजिकल टेस्ट की मंजूरी दे दी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पैंतालीस लाख तिरपन हज़ार चार सौ चौदह हो गई है, जबकि इससे हलाकतें दो लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ बाईस हो गईं। सदर ट्रंप ने कोरोना टास्क फोर्स के सरबराह डॉक्टर फाउची की तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए मुल्क भर में फौरी तौर पर तमाम स्कूल खोलने का हुक्म दे दिया। टोरंटो में शेल्टर सिस्टम में एक और शख्स की कोरोना वायरस के सबब हलाकत की तस्दीक हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि कोरोना वायरस के बायस आलमी मईशत तीन अशारिया दो फीसद सुकड़ने का खदशा है। आइंदा साल से शुरू होने वाली रिकवरी भी इंतहाई सुस्त होगी। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कुछ नेशनल पार्क्स को जून के आगाज़ में खोल दिया जाएगा और लोगों की ट्रेल और सरसब्ज मकामात तक रसाई मुमकिन होगी, ताहम फिजिकल डिस्टेंसिंग पर अमल दरामद करना होगा। हुकूमत के इब्तदाई मंसूबे में नेशनल पार्क्स और तारीखी मकामात को आने वाले हफ्तों में खोला जाएगा, ताहम ये सब हुकूमती हिदायत से मशरूत होगा। ट्रूडो का कहना था कि ताज़ा हवा बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम सबको जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना होगा।
As of the beginning of June, some national parks will be partially reopening so that people in the area can use trails and green spaces where physical distancing is possible. Getting fresh air is important, but we all have to be responsible about it. We have to be prepared to make adjustments as needed.
Daily press briefing के दौरान ट्रूडो ने फिशरीज इंडस्ट्री के लिए भी हुकूमती इमदाद का ऐलान किया, जो तलब में कमी के साथ मुआशी दबाव का सामना कर रही है। हुकूमत की जानिब से फिश हार्वेस्टर्स को 470 मिलियन डॉलर दिए जाएंगे, जिससे उनके पिचहत्तर फीसद नुकसानात का अजाला हो सकेगा।
Today, I can announce that we are investing almost $470 million to support fish harvesters. First of all, we are creating the Fish Harvesters Benefit. If you're expecting a 25% drop in income this season, you'll get support to cover 75% of your losses, up to about $10,000.
Trudeau ने Canadian शहरियों पर जोर दिया कि वो मकामी फूड सेक्टर की मदद करें और मकामी अशिया खरीदें।
Everyone who wants to show their support Buy Canadian. Pick up some Canadian cheese to help out a local dairy farmer. Have a fish fry or buy Canadian lobster. Not only will it taste great, but it'll help the people who keep putting food on our plates.
Thank you.
Canada में कोरोना वायरस से मजीद 1100 नए केसेस सामने आ गए, जिसके बाद मुतासर होने वाले अफराद की तादाद बहत्तर हज़ार दो सौ अठहत्तर हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस के मजीद 1100 नए केसेस सामने आ गए, जिसके बाद मुतासर होने वाले अफराद की तादाद बहत्तर हज़ार दो सौ अठहत्तर हो गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद पाँच हज़ार तीन सौ चार तक जा पहुंची है। क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है, जहां इस वक्त तक उनतालीस हज़ार नौ सौ इकतीस कोरोना केसेस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद तीन हज़ार दो सौ बीस तक जा पहुंची है। क्यूबिक में मॉन्ट्रियल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर है। सूबे के प्रीमियर का कहना था कि अब तक सूबे में योमिया नौ हज़ार टेस्ट किए जा रहे हैं, जबकि हमारा योमिया कोरोना वायरस के टेस्टों का हदफ चौदह हज़ार है। उन्होंने कहा कि मैं इस सूरत हाल में खुश नहीं हूँ और मैंने जिम्मेदार अफराद से कहा है कि हमें आइंदा चंद दिनों में चौदह हज़ार योमिया टेस्टों का हदफ हासिल करना है। उन्होंने क्यूबेक के अवाम से ये भी दरख्वास्त की है कि वो समाजी फासले का ख्याल रखें और मास्क पहने। इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर ऑन्टेरियो है, जहां इस वक्त तक कोरोना वायरस से इक्कीस हज़ार दो सौ छत्तीस अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद एक हज़ार सात सौ पैंसठ है। सूबे में कोरोना के फैलाव में कमी आई है और गुज़िश्ता सात दिन में से छः दिनों में कोरोना वायरस के केसेस चार सौ से कम रिपोर्ट हुए हैं। तीसरे नंबर पर अल्बर्टा है, जहां छः हज़ार चार सौ सात अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए, जबकि एक सौ बीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। फहरिस्त में चौथे नंबर पर ब्रिटिश कोलंबिया है, जहां अब तक दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ बत्तीस है।
कनाडा के ट्रांजिट हुक्काम हुकूमत से इमदाद की अपील कर रहे हैं, ताहम ट्रूडो की जानिब से इसकी कोई जमानत नहीं दी गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के ट्रांजिट हुक्काम हुकूमत से इमदाद की अपील कर रहे हैं, ताहम ट्रूडो की जानिब से उसकी कोई जमानत नहीं दी गई। जब इस हवाले से ट्रूडो से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि हमें एडजस्ट करना पड़ेगा और वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर काम करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि ट्रांजिट सूबाई और म्यूनिसिपल जिम्मेदारी है। वफाकी हुकूमत ने माजी में इन सिस्टम्स में नुमाया सरमायाकारी की है। उनका कहना था कैनेडियन को जिन मामलात पर खदशात हैं और हुकूमतों की जानिब से लॉकडाउन में नरमी के लिए दिए जाने वाले अहकामात को हम सुनने के लिए हाजिर हैं। ट्रांसलिंक की जानिब से कहा गया है कि इसके मुसाफिर कम होने की वजह से माहाना तकरीबन पचहत्तर मिलियन डॉलर का नुकसान हो रहा है। टोरंटो ट्रांजिट कमीशन समेत कनाडा भर में ट्रांजिट इदारों को इस तरह के नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है। गुज़िश्ता माह ट्रांसलिंक ने सूबाई और वफाकी दोनों हुकूमतों से मदद मांगी थी, जिससे ये मालूम होता है कि सूरत हाल इस कदर संगीन है कि वबाई बीमारी के खात्मे के बाद भी सर्विस तवील मुद्दत तक मुतासिर होंगी।
हेल्थ कनाडा की जानिब से कहा गया है कि अगले दो सालों में कनाडा भर से कम से कम 10 लाख खून के नमूने इकट्ठे किए जाएंगे और आम लोगों में और मखसूस ग्रुपों में वायरस से बचने के लिए जांच पड़ताल की जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
हेल्थ कनाडा ने कोरोना वायरस एंटीबॉडीज का पता लगाने के लिए सीरोलॉजिकल टेस्ट की मंजूरी दे दी है। Italian multinational biotechnology company ने टेस्ट तैयार किया, जिसे हाल ही में अमरीकी food and drug administration FDA ने भी मंजूर किया था। हेल्थ कनाडा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि ये टेस्ट कनाडा की लेबोरेटरियों में कोरोना वायरस एंटीबॉडीज का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और बेहतर तौर पर यह समझने में मदद मिलेगी कि जो लोग मुतासिर हुए हैं वो वायरस से महफूज हैं या नहीं। मजीद तहकीक से एंटीबॉडीज़ के मुस्बत टेस्ट और री इन्फेक्शन के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ के माबैन ताल्लुक को समझने में भी मदद मिलेगी। हेल्थ कनाडा की जानिब से कहा गया है कि अगले दो सालों में कनाडा भर से कम से कम दस लाख खून के नमूने इकट्ठे किए जाएंगे और आम लोगों में और मखसूस ग्रुपों में इस वायरस से बचने के लिए जांच पड़ताल की जाएंगी, जिसमें हेल्थ वर्कर्स और सीनियर्स भी शामिल हैं।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद पैंतालीस लाख तिरपन हज़ार चार सौ चौदह हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें दो लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ बाईस हो गई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासिर अफराद की तादाद पैंतालीस लाख तिरपन हज़ार चार सौ चौदह हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें दो लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ बाईस हो गईं। स्पेन में कोरोना के अब तक दो लाख इकहत्तर हज़ार पचानवे मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं, जबकि इस वबा से अमवात सत्ताईस हज़ार एक सौ चार हो चुकी हैं। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात दो हज़ार तीन सौ पाँच हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद दो लाख बावन हज़ार दो सौ पैंतालीस हो चुकी है। जर्मनी में कोरोना से कुल अमवात की तादाद सात हज़ार आठ सौ इकसठ हो गई, जबकि कोरोना के केसेस एक लाख चौहत्तर हज़ार अट्ठानवे हो गए। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद तीन हज़ार नौ सौ बावन हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख तैंतालीस हज़ार एक सौ चौदह हो गए। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद छः हज़ार सात सौ तिरासी हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख बारह हज़ार सात सौ पच्चीस हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो सौ तिहत्तर रिपोर्ट हुई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद चवालीस हज़ार आठ सौ तीस तक जा पहुंची है।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तमाम रियासतों के गवर्नर्स को स्कूल खोलने की हिदायत करते हुए कहा कि मुल्क में अब मामूलात ज़िंदगी को आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो जाना चाहिए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
सदर ट्रंप ने कोरोना टास्क फोर्स के सरबराह डॉक्टर फाउची की तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए मुल्क भर में फौरी तौर पर तमाम स्कूल खोलने का हुक्म दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तमाम रियासतों के गवर्नर्स को स्कूल खोलने की हिदायत करते हुए कहा कि मुल्क में अब मामलात ज़िंदगी को आहिस्ता आहिस्ता बहाल होना चाहिए। स्कूल बंद होने से तालीमी और लॉकडाउन से मईशत को नुकसान पहुँच रहा है और शहरी बेरोजगार हो रहे हैं। सदर ट्रंप ने स्कूल खोलने और मामूलात ज़िंदगी को दोबारा बहाल करने का ऐलान इस वक्त किया जब एक रोज़ कबल ही कोरोना वायरस के इंसदाद के लिए बनाई गई टास्क फोर्स के सरबराह और मुतादी बीमारी के माहिर डॉक्टर एंथोनी फाउची ने स्कूल खोलने या मामूलात ज़िंदगी बहाल करने में जल्दबाजी का मुजाहरा करने पर खबरदार किया था। ये पहली मरतबा नहीं कि सदर ट्रंप ने कोरोना वायरस से मुतालिक माहिरीन की राय को मुस्तरद कर दिया हो। वो ईस्टर पर ही लॉकडाउन ख़त्म कर देना चाहते थे, जबकि मलेरिया के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा को कोरोना वायरस का इलाज बताया था और मरीजों को जरासीम कुश ड्रिप लगाने का मुज़हका खेज़ मशवरा भी दिया था। वाज़ेह रहे कि दुनिया भर में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद दो लाख नब्बे हज़ार हो गई, जबकि सबसे ज़्यादा हलाकतें अमरीका में हुई हैं, जहाँ तादाद अस्सी हज़ार छः सौ से तजावुज़ कर गई है।
टोरंटो में शेल्टर होम में कोरोना से हलाक होने वालों की तादाद दो हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
टोरंटो में शेल्टर सिस्टम में एक और शख्स की कोरोना वायरस के सबब हलाकत की तस्दीक हो गई है। सत्तर साल शख्स शहर की पनागाह में दूसरा शख्स था जो कोरोना से हलाक हुआ है। शहर के चीफ मेडिकल ऑफिसर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनकी हलाकत की तस्दीक की। उनका कहना था कि मज़कूरा शख्स सीटन हाउस का रिहायशी था जो अस्पताल में इंतकाल कर गया। जेरॉर्ड स्ट्रीट के करीब पनागाह में अभी भी वबा फैली हुई है, जहां कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले 28 रिहायशियों को आइसोलेशन में जाने के लिए एक मुख्तलिफ जगह मुंतकिल कर दिया गया है। शेल्टर होम में इस वबा का आगाज़ छः अप्रैल से हुआ था। पनागाह में मौजूद तमाम अफराद का टेस्ट किया जा चुका है। चीफ मेडिकल ऑफिसर का मजीद कहना था कि हम इस सूरत हाल की मुसलसल निगरानी कर रहे हैं और मेरी टीम इस वबा को ख़त्म करने के लिए सीटन हाउस में अमले के साथ भरपूर कोशिश कर रही है।
अक़वाम मुत्तहिदा की हाल ही में जारी करदा रिपोर्ट में कहा गया है कि कोरोना वायरस के बायस आलमी मईशत तीन अशारिया दो फीसद सिकुड़ने का खदशा है। आलमी मईशत में ये कमी रवा साल मुतवक्के है। इस हवाले से मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि कोरोना वायरस के बायस आलमी मईशत तीन अशारिया दो फीसद सिकुड़ने का खदशा है। आइंदा साल से शुरू होने वाली रिकवरी भी इंतहाई सुस्त होगी। तफसीलात के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की हाल ही में जारी करदा रिपोर्ट में कहा गया है कि कोरोना वायरस के बायस आलमी मईशत तीन अशारिया दो फीसद सिकुड़ने का खदशा है। आलमी मईशत में ये कमी रवा साल मुतवक्के है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा साल से शुरू होने वाली रिकवरी भी इंतहाई सुस्त होगी। रवा साल आलमी मुआशी शरह नमू एक अशारिया आठ से दो अशारिया पाँच फीसद रहने का खदशा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक साल दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में आलमी आउटपुट में आठ अशारिया पाँच ट्रिलियन डॉलर कमी का खदशा है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि कोरोना वायरस ने साबित कर दिया मईशत और सेहत का शोबा आपस में जुड़े हुए हैं। मुआशी इकदामात और सेहत के शोबे में एक साथ सरमायाकारी की जानी ज़रूरी है। ख्याल रहे कि कोरोना वायरस दुनिया भर में अब तक चवालीस लाख तीस हज़ार दो सौ बयालीस अफराद को मुतासिर कर चुका है, जबकि दुनिया भर में अब तक इससे दो लाख अट्ठानवे हज़ार एक सौ तिरासी अमवात हो चुकी हैं।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।